हेलो दोस्तों, नमस्कार। PlusMinus के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। मैं हूं आपका दोस्त वाईडी और आपका स्वागत करता हूं PlusMinus के इस खास कार्यक्रम में जिसका नाम है हिंदी 10 मिनट शो। 10 मिनट के इस समय में हम हिंदी का एक बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट समझेंगे, एक बहुत बेहतरीन टॉपिक समझेंगे। तो दोस्तों आ जाइए, जुड़ जाइए मेरे साथ और लगातार बने रहिएगा। लगातार 10 मिनट तक, आपका 10 मिनट बहुत कीमती है, लेकिन चाहूँगा कि यहाँ से हिंदी के कुछ पॉइंट्स आप समझें। आप कैसे सवालों का हल करेंगे दोस्तों देखना। मुहावरे से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं आपको, और मुहावरे से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, उन मुहावरों को आप कैसे सोल्व करते हैं थोड़ा सा ध्यान लगाओगे लगाओगे तो आराम से समझ में आ जाएगा दोस्तों। देखना, सुनना। हवा से बातें करना, पहले बात तो मुहावरे और लोकोक्ति में अर्थ समझ लेना दोस्तों। लोकोक्ति लोगों द्वारा कही गई उक्ति है जो थोड़े अभी प्रचलित हो जाती है, बाद में जाकर के थोड़े समय बाद जाकर के वह उक्ति ज्यों की त्यों यहाँ से उठाकर दूसरी जगह, वहां से उठाकर तीसरी जगह आदमी के लिए प्रयुक्त होती है, जनरली प्रयुक्त कर लेने लग जाते हैं लोग, उसको लोकोक्ति कहते हैं। मुहावरे जो परंपरा से चले आ रहे हैं, जो गढ़ लिए गए हैं, मुहावरेदार भाषा भाषा को सुंदर बनाने में काम में आती है, लेकिन अत्यधिक मुहावरों का प्रयोग भी भाषा में, सरल भाषा में अत्यधिक मुहावरों का प्रयोग भी नहीं करना चाहिए दोस्तों। तो ध्यान से सुनना, यहां पर हवा से बातें करना पहला मुहावरा। हवा से बातें कौन करता है दोस्तों? हम जनरली सामान्यतः हम कहते हैं कि वह लड़का तो जब दौड़ता है तो हवा से बातें करता है, मतलब बहुत तेज दौड़ना, बहुत तेज दौड़ना, बहुत तेज दौड़ना। हवा से बातें करने का मतलब है बहुत तेज दौड़ना, हवा की गति से दौड़ना, बहुत फास्ट उसका जो है दौड़ होनी चाहिए, तो उसको बोलते हैं हम हवा से बातें कर रहा है। बाल की खाल निकालना, और दोस्तों ध्यान देना, बाल की खाल निकालने का मतलब होता है वास्तव में बाल की खाल नहीं निकालनी है, ध्यान से सुनना, बाल में खाल होती ही नहीं है। तो सर क्या है इसका, क्या मतलब क्या है इस मुहावरे का? इसका अर्थ है कि अनावश्यक ही, अनावश्यक ही जिसकी कोई जरूरत नहीं है, अनावश्यक ही आ, कमी निकालना, अनावश्यक, अनावश्यक ही कमी निकालना, बाल की खाल निकालना, छिद्र अन्वेषण करना। क्या करना दोस्तों, इसी को आप कह सकते हो छिद्रान्वेषण, छिद्रान्वेषण करना। छिद्रान्वेषण क्या होता है? बारीक से बारीक बात को जानने की कोशिश करना, अनावश्यक, जिसकी आवश्यकता नहीं है दोस्तों। बालू रेत, बालू से तेल निकालना, बालू से तेल निकालना, सर बालू से तेल निकाला जाता है पश्चिमी राजस्थान में? नहीं भैया, बालू से नहीं निकाला जाता, बालू के अंदर कुएं हैं, कुएं से तेल निकाला जाता है दोस्त। तो बालू से तेल तो निकाला ही नहीं जा सकता, तिलों से तेल निकल सकता है, बालू से तो तेल नहीं निकल सकता दोस्तों। इसलिए इसका अर्थ हुआ असंभव कार्य करना, असंभव कार्य करना। कौन सा कार्य करना? असंभव कार्य करना दोस्तों। क्या होता है? बालू से तेल निकालने का सम्मान है, असंभव कार्य कर रहे हो मतलब। कलई खुल जाना, राज खुल जाना दोस्तों, क्या होता है इसका अर्थ? राज खुल जाना, राज खुल जाना, राज खुल जाना, आपकी बात का राज खुल गया कि आपकी उसकी कलाई मेरे पास में है, उसकी कलाई खुल जाएगी, वो मुझसे ज्यादा बात करेगा। तो सुनना, घाट घाट का पानी पीना, दोस्तों ये तो सब कहते हैं, जनरली ये मुहावरा बहुत प्रयोग किया जाता है कि घाट घाट का पानी पिया है मैंने, मेरे बाल यूं ही सफेद नहीं हुए हैं, मैंने घाट घाट का पानी पिया है। मतलब क्या हुआ दोस्तों, बहुत अधिक अनुभवी होना, अनुभवी होना, बहुत अधिक अनुभवी होना, अनुभव, ज्यादा अनुभव हो जाता है, जो अलग अलग जगह जाकर के लोग अलग अलग अनुभव करते हैं तो उनके लिए प्रयोगित किया जाता है ये मुहावरा। या आप यूं कह सकते हैं कि किसी कार्य में बहुत ज्यादा दक्षता जिसे मिल जाती है उसको आप, आप कहते हैं कि इस आदमी ने घाट घाट का पानी पिया है इस क्षेत्र में। कान में तेल डालना, और हम कहते हैं कि कान में तेल डाल करके सो रहे हैं, किसी की नहीं सुनना भाई, किसी की नहीं सुनना, नहीं सुनना। कान में तेल डालना, किसी की नहीं सुनना, ना अच्छी कहना ना बुरी को है ना, किसी की ना मानना ना किसी की सुनना। उसको कहते हैं कि भाई आप क्या कर रहे हो, ये तो कान में तेल डाल के सो रहा है, ये किसी की सुन ही नहीं रहा है, और ये किसी की सुन क्या रहा है, किसी की मान ही नहीं रहा है, तो ये तो कान में तेल डाल करके सो रहा है। आगे सुनिए दोस्तों, गांठ बांधना, क्या आया है, गांठ बांधना। और हमारी पुरानी फिल्मों में अगर आप देखोगे, बेटा मेरी बात को गांठ बांध लीजिए, मरते वक्त एक किरदार ऐसे बोलते हैं अपने पुत्र को और पुत्री को। तो आप ध्यान देना दोस्तों, ये बहुत पुराना मुहावरा है, इसको समझना। बात गांठ बांधना या गांठ बांधना, गांठ बांधने का मतलब होता है बहुत अच्छे से याद रखना, बहुत अच्छे से याद रखना, अच्छे से याद रखना। गांठ बांधने का मतलब होता है बहुत अच्छे से याद रखना। क्लियर है दोस्तों? अगला सुनना दोस्तों, बहती गंगा में हाथ धोना। बिल्कुल भैया, बहती गंगा में हाथ कौन धोता है, जरा समझिएगा। बहती गंगा में हाथ धोना, यहां से सुनना दोस्तों, बहती गंगा में हाथ धोना। मैं आठ नंबर मुहावरे का अर्थ यहां पर बता रहा हूं। अवसर का फायदा उठाना, बह रहा है, काम हो रहा है, उसी में अपना नाम भी जोड़ दीजिए भैया, सफलता मिल रही है लोगों को। अरे अलग जैसे कभी-कभी होता है ना, बहुत सारी वैकेंसीज निकल जाती हैं, तो हम कहते हैं भैया बहती गंगा में हाथ धो लो, इसमें तो सबका कल्याण हो जाएगा, गधे घोड़े समान हो जाएंगे भैया। तो ध्यान रखना, वही मैं कह रहा हूं कि अवसर का फायदा उठाना। किसका फायदा? अवसर का फायदा उठाना। अवसर का फायदा उठाना मतलब बहती गंगा में हाथ धोने जैसा है। और राई का पहाड़ बनाना, ये तो आप सब जानते हैं दोस्तों, बात हर घर में है ये, हर घर में बात छोटी सी होगी लेकिन उसका बतंगड़ बना देते हैं। तो हमारे यहाँ तो लोकल में कहावत भी है कि बात का बतंगड़ बना रहे हो आप, बात का क्या बना रहे हो? बतंगड़ बना रहे हो। मतलब बतंगड़ कोई चीज का नाम नहीं है भाई, ध्यान से सुनना मेरी बात। राई का पहाड़ बनाने का मतलब होता है छोटी बात को बढ़ाना, छोटी सी बात, को बढ़ाना, छोटी छोटी सी बात को बढ़ा देना, राई का पहाड़ कर देना होता है। और दसवें नंबर का जो आपका मुहावरा है लकीर का फकीर होना। दोस्तों क्या है? लकीर का फकीर होना। और लकीर का फकीर होने का अर्थ क्या होता है दोस्तों? कहते हैं ना कि गांव में भाई जो पुराने लोग हैं, बुजुर्ग लोग हैं, वो तो लकीर के फकीर हैं, मृत्यु भोज को आज तक नहीं छोड़ रहे। अगर कोई युवा कहता है कि मृत्यु भोज अभिशाप है समाज के लिए, अगर कोई युवा कहता है कि बाल विवाह, बाल विवाह श्राप है, अगर कोई युवा कहता है कि विधवा विवाह अच्छा है, तो लोग कहते हैं जो पुराने लोग होते हैं, नहीं नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, समाज में ऐसा आज तक नहीं हुआ है। तो कहते हैं कि ये समाज तो लकीर का फकीर बना बैठा है, कहते हैं कि ये बुजुर्ग तो लकीर का फकीर है, यानी पुरानी बातों को ही आज तक मान रहा है। तो आप कह सकते हैं कि पुरातन पंथी बातों को मानना, पुरातन पंथी होना, लकीर का फकीर होने का मतलब होता है पुरानी बातों का समर्थन करने वाला। तो दोस्तों इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए लगातार जुड़े रहिए PlusMinus के साथ। मैं मिलता हूं अगले शो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।